अस्सलाम वालेकुम, welcome to Browns Kitchen with Zobia. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके साथ pizza dough की परफेक्ट रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो चलिए आइए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं दो सौ ग्राम वाटर लूँगी और इसके अंदर मैं ईस्ट, शुगर और ब्रेड सॉफ्टनर ऐड करके अच्छी तरह से इसको मिक्स कर दूँगी। काफ़ी लोगों को ये नहीं पता होगा कि ब्रेड सॉफ्टनर होता क्या है। ब्रेड सॉफ्टनर ये है कि ये ब्रेड्स में और बंस वगैरह में यूज़ होता है, जो कि डो को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट करता है। अब इसी के अंदर मैं टू एग्स ऐड कर दूँगी। ये जो रेसिपी मैं दे रही हूँ इससे मैं टू पिज़्ज़ाज़ मीडियम बनाऊँगी। आप इसको हाफ़ करके वन पिज़्ज़ा की रेसिपी बना सकते हैं। तो इसको अच्छी तरह से मिक्स करना है ताकि शुगर डिज़ोल्व हो जाए। अब हम मैदा लेंगे, उसके अंदर मिल्क पाउडर ऐड करेंगे, नमक ऐड करेंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। कभी भी ईस्ट को नमक के साथ ऐड नहीं करते, अलग अलग ऐड करते हैं, क्योंकि अगर नमक और ईस्ट को एक साथ कर दे तो वो, वो डो को प्रूफ नहीं करता। अब डो को बहुत अच्छी तरह से हमने गूंदना है। यहाँ पे अब मैंने इसमें थोड़ा सा इसको गूंद के मतलब सारा बाइंड करके इसके अंदर बटर ऐड किया है। तो आपने ऐसे करना है, मैंने टोटल सिक्सटी ग्राम बटर लिया था, तो मैंने एकदम से सारा बटर ऐड नहीं किया, मैंने थोड़ा थोड़ा करके बटर ऐड किया और साथ साथ मैं डो को गूंदती गई हूँ। तो आपने इस बात का ख्याल रखना है कि आपने भी ऐसे ही करना है। उसके बाद अब मैंने ऑयल लिया है। अब देखें ये जब मैं ऑयल डालूँगी ना इसके अंदर तो डो बिल्कुल चिपकना छोड़ देगी, जैसे वो पहले चिपक रही थी, क्योंकि डो भी अच्छी तरह से गूंद चुकी है। तो मैंने इसको बहुत अच्छी तरह से नीट किया है। अब ये बिल्कुल भी नहीं स्टिकी, बिल्कुल भी नहीं काउंटर पे स्टिक हो रही है, आप देख सकते हैं। और कितनी अच्छी और सॉफ्ट डो तैयार हुई है। अच्छा, जो ऑयल मैंने लिया था वो मैंने सारा नहीं ऐड किया, तो वो मैंने थोड़ा सा बचा लिया। अब मैं उसी ऑयल को इसके ऊपर ग्रीस करके इसको जो है ना दस से पंद्रह मिनट के लिए रख दूँगी रेस्ट देने के लिए। मैंने इसको राइस नहीं करना है, ऐसे राइस हम इसको बाद में करेंगे। और अब मैं इसको कवर करके किचन टॉवल या किसी चीज़ से भी कवर करके रख दें। अच्छा, जो मैंने मिक्सचर तैयार किया था ना वो मैंने सारा ऐड नहीं किया, क्योंकि कुछ जो फ्लावर्स होते हैं ना वो ज़्यादा लेते हैं मिक्सचर और कुछ कम लेते हैं, तो मेरा ये इतना बच गया था। आपने भी ध्यान रखना है, एकदम से सारा मिक्सचर नहीं ऐड कर देना, थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। यहाँ पे पंद्रह मिनट गुजर चुके थे। अब मैं मैदा डस्ट करके तो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर लूँगी डो के पीसेस को। तो यहाँ पे मैं अब इसको थोड़ा सा बेलूँगी और पैन को मैंने ग्रीस कर लिया था ऑयल से, और यहाँ पे मैं इक्वली सारा फैला दूँगी। और यहाँ पे मैं डो के जो साइड्स हैं ना उसके अंदर वाइट सॉस ऐड कर रही हूँ। ये ऑप्शनल है, अगर आप डालना चाहें तो ये डाल सकते हैं।
मुझे ऐसे अच्छा लगता है तो मैंने इसीलिए इसके अंदर डाला है। और मैं इसको अब ऐसे डिज़ाइन दे दूँगी, थोड़ा सा इसके कट्स लगा के तो थोड़ा थोड़ा इसको फोल्ड कर दूँगी। और ये देखिए वाइट सॉस कैसे दिख रही है। तो इसके बाद मैं इसको प्रूफ होने के लिए छोड़ दूँगी आधे घंटे के लिए। ये स्टेप लाजमी करना है, इसके बगैर फिर पिज़्ज़ा आपका अच्छा नहीं बनेगा। तो दूसरा पिज़्ज़ा भी मैं ऐसे ही रेडी कर लूँगी। इसको मैंने वैसे नहीं किया, इसको बस मैंने वाइट सॉस लगा के तो छोड़ दिया था। अब ये वाला पिज़्ज़ा प्रूफ हो चुका है। अब मैं इसके ऊपर पिज़्ज़ा सॉस अप्लाई करूँगी। इसकी रेसिपी भी मैं आपके साथ जल्दी शेयर करूँगी। उसके बाद वाइट सॉस मैंने थोड़ी सी अप्लाई की है, मैंने चीज़ डाली और मलाई बोटी मैंने चिकन रेडी किया था, जिसकी रेसिपी मैं नेक्स्ट आपके साथ शेयर करूँगी। और चीज़ और कैप्सिकम जैसे भी टॉपिंग आपको पसंद हो आप अपनी मर्ज़ी से ऐड कर सकते हैं। तो ये सेकंड पिज़्ज़ा था जो बहुत अच्छे से प्रूफ हो चुका था। अब मैं इसके साइड्स को इक्वली फैला लूँगी ताकि ये पैन्स के साइड के साथ बिल्कुल इक्वल आ जाए। और फिर मैंने ऐसे ही पिज़्ज़ा सॉस अप्लाई की, चीज़, वाइट सॉस और चिकन अपनी मर्ज़ी की टॉपिंग और ऊपर लॉट्स ऑफ चीज़ और ऑरिगेनो अप्लाई किया। और इसके बाद मैंने साइड्स पे ना एग जो से ना एग वॉश किया था, ये भी लाजमी करिएगा, इससे जो क्रस्ट है ना बहुत मज़े का बनता है। और मैंने fifteen twelve to fifteen minute इसे बेक कर लिया। और ये देखिए बहुत ज़बरदस्त पिज़्ज़ा तैयार हुआ है। ये फ़र्स्ट पिज़्ज़ा था और ये मेरा सेकंड पिज़्ज़ा था। बहुत डिलीशियस पिज़्ज़ा तैयार हुआ था। आपने इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना है। डो आप यकीन माने इतनी सॉफ्ट थी, जब आप भी ट्राई करेंगे तो वाकई आप मानेंगे कि सही में डो बनी है। तो इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।